हलो दोस्तो शुआ गता आपका हेल्थ प्लस में दोस्तो हम आज बात करते हैं कि एक किडिनी फेले पेशेंट की या जो डायलाइसिप्स चल रहे हैं उन पेशेंट की डायेट प्लान क्या होने चाहिए यानि सुबह से लेकर साम तक उसका जो बोजन है वो क्या होना चाहिए अगर हम यहाँ पर बात करें तो हर पेशेंट की डायेट में कुछ ना कुछ फरक देखने को निलता है क्योंकि किसी पेशेंट में बलड डिफ्रेशर हाई रहता है तो किसी में बलड डिफ्रेशर लो र इसके कारण जो नेप्रोलोजिस्ट है या जो डायेटी से नहीं वो क्या करते है कि इनकी डायेट चार्ड में कुछ ना कुछ फरक रखते हैं यहाँ पर मैं बात करूंगा आज ऐसे एक डायेट चार्ड गी या एक डायेट प्लान गी जो हर एक पेशेंट जो यूज कर सकत इनको वापस रिप्लान तो यहाँ पर आप प्रोटीन है उनकी डायेट अच्छे से ले सकते हैं यहाँ पर एक चीज और में बदा दो आपको कि अगर आपको प्रोटीन यूरिया की समस्या है यानि कि आपके पिसाम में प्रोटीन की मातरा आ अरिये तो यहाँ पर आपको और ऊपर प्रोटीन कम करना पडसेगा लेकिन आप प्रोटीन इल्कुल भी बन्द नहीं कर सकते हैं कि प्रोटीन हमारे शरील के लिए बहुत ही महत्वक्र heads इसलिए आप प्रोटीन की डायेट लगता लें आप प्रोटीन में ज्यादा तर अंडाग आसके यानि कि अन्डे प्रोटीन होता है तो आपको क्षमचा होजाती है जो स्पीड आप यानि आपके जो kidney damage हो रहे है उसकी जो स्पीड वो ज्यादा बहतर हो जाती है इसलिए आपको नमक की डाइट भी बिल्कुल कम लेना है इसके अलावा क्या होता है कि जो हमारे सरी में पानी होता है उसको वापस retention करता है नमक तो आपके स्रीज में ज्यादा नमक की हो जैसे सुजर भी देखने को मिल सकती है इसलिए आपको जहां तक हो सके नमक को अवोइड करना है आगर नेक्स्ट है यानि सब्जियों की बात करें तो जैसे कि आलू हो गया जिकुंदर हो गया सकरगंद हो गयी स्वीट पोटेटो हो गया इन जैसी जो इन सब्जियों में क्या होता है कि पोटेशन के मात्रा ज्यादा होती है तो आपको इन सभी सब्जियों को अवोइड करना है इनके अलव तो आपको जितना उसके उतिनी मातRO एक इक में जड़ेता हैि याई मर अगर आपके बलड में भूस प्रोस की मातRO बढ़ जाएगी अगर हम यहां पर बात करें, तो जो भी dairy product है, यानि कि छाच हो गया, धही हो गया, या जो भी dairy product आते हैं, या इसके अलावा जैसे मटन हो गया, चिकन हो गया, यह सब कुछ आपको अबोएड करना है, क्योंकि इन में जो फोस फोस की मातरा है, वो बहुँ ज़्यादा पाई यहां पर अगर हम next देखें, तो sugar वाली diet, देखें, sugar भी आपको बिल्कुल कम लेना है, क्योंकि किसी में क्या होता है, कि diabetes की समस्या रहती है, तो किसी में diabetes भी नहीं होती है, तो उसमें क्या होता है, kidney फेल होने के बाद, जो diabetes होने के सबसे ज़्यादा chances होते हैं, इसलिए आपको diabetes वाली, जो भी diet हो नहीं लेनी है, यानि जिसमें ज्यादा sugar की मात्रा पाई जाती है, उस diet को आपको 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 अवएट करना है, इसमें आगे जैसे juice आ गया, या पिर अगर बात में sweet potato आ गया, इसमें भी sugar की मात्रा बहुँ जादा होती है, ऐसी जो भी product है, सुगर की मात्रा जादा होती है, वो आपको बिल्कुल नहीं खाने है, अब बात करते हैं कि एक kidney failure patient में सुबह से लेकर शाम तक की diet plan है, उसका chart क्या होना चाहिए, तो यहाँ पर मैं आपको बता दू, यह मेरा फुद का experience भी है, यू मनो कि मैंने 2 साल तक dialysis करवाया तो उस आप एक कफ दूद का भी लेना चाहें, तो वो भी आप ले सकते हैं, यह तो हो गया हना, शुबह का नास्ता या पिर breakfast, अब बात करते हैं हम दोपएर के खाने की, देखें दोपएर के खाने में साधा रोटी और सबजी ले सकते हैं, अगर हम रोटी की बात करें तो यहाँ आपके पेट में गेस बनने की समस्या है वो भी नहीं हो पाएगी और अगर हम यहां पर सब्जी की बात करें तो वो सब्जी ही खाने है आपको जिसमें sodium और potassium की मात्रा है वो बिल्कुल कम हो इसके बाद हम बात करते हैं स्यांक के नाशते कि यह लग बग तीन चार बजे के आ सबस्क्राइब लेस आपके कैनी के लिए अगर को जितना जयाद सबस्क्राइब अगर let you know achamol air 4yy सकते श्याप को तो आप अगर आपको दैक मौघ तियाट ले सकते हैं कि अगर आप धाने 땡 काने के शंप सकते हैं मातरा वो ज्यादा हो जाएगी और डायलाइसस में आपको पानी निकालने की समझा होगे इसलिए आपको जितना कम हो सेगे जानी कि दिन में एक लिटर से जादा आपको पानी नहीं पिनना है